शासन प्रति श्रमण Bhagwan Mahavir स्वामी के श्री चरणों में भावपूर्वक वंदन। असीम असीम उपकारी Rashtrasant पूज्य Gurudev के श्री चरणों में भावपूर्वक वंदन। सभी उपकारियों के चरणों में भावपूर्वक वंदन। अगर आपको पूछा जाए, क्या आपके घर में खिड़की है? क्या आपके घर में विंडो है? तो क्या जवाब आएगा? तो क्या जवाब होगा? स्वाभाविक है, सबके घर में विंडो तो होती ही है। अगर आपको पूछा जाए कि उस विंडो से आपको क्या दिखता है, आपके सामने जो पिक्चर है उस विंडो से आपको क्या दिख रहा है? फ्लावर्स दिख रहे हैं, अलग-अलग फ्लावर्स दिख रहे हैं, सन दिख रहा है। सभी के खिड़की में से अलग-अलग चीज़ें दिखती है। लेकिन यदि उस खिड़की को, जिस साइड पे खिड़की है उस साइड की सारी दीवार को तोड़ दिया जाए तो आपको क्या दिखेगा? तो आपको क्या दिखाई देगा? तो पूरा व्यू आपको दिखाई देगा कि माउंटेन भी है, सन भी है, अलग-अलग फ्लावर्स भी है। उसी तरह यदि दरवाजे पर कोई नॉक नॉक करता है तो आप सबसे पहले क्या करोगे? सबसे पहले आप आई होल में देखोगे कि कौन आया है। सबसे पहले वो देखोगे या डायरेक्ट आप दरवाज़ा खोल दोगे? तो सबसे पहले जाकर डोर के पास जाकर आप क्या करोगे? आई होल में से देखोगे कि कौन सामने खड़ा है। और जैसे ही आपने डोर खोल दिया, जैसे ही आपने डोर खोल दिया तो आपको क्या दिखेगा कि एग्जैक्टली कौन खड़ा है और उसके आसपास भी क्या है। दोनों में फ़र्क है कि नहीं है? एक और आप आई होल में से देख रहे हो और एक और पूरा दरवाज़ा खुल गया है, दोनों में वास्ट डिफरेंस है। उसी तरह डिफरेंस है नए में और प्रमाण में। नए में और प्रमाण में। नए जो है वो वन पॉइंट ऑफ व्यू है और प्रमाण है वो ओवरऑल व्यू है। नई क्या है? वन पॉइंट ऑफ व्यू है और प्रमाण जो है वो है ओवरऑल पॉइंट ऑफ व्यू।
जैसे आपने पहले खिड़की में से देखा तब आपको वन पॉइंट ऑफ व्यू दिख रहा था, और जैसे ही आपने मानो कि दीवार पूरी हट गई, खिड़की भी हट गई, तो आपको क्या दिखा? पूरा ओवरऑल व्यू दिखा। वैसे ही जब आई होल में से देखा तब आपको क्या दिखा? सिर्फ वन पॉइंट ऑफ व्यू। और जैसे ही दरवाज़ा खोल दिया तब आपको क्या दिखा? Overall view. ये दोनों डिफरेंस है नई में और प्रमाण में। यानी नई जो है वह वस्तु के अनेक गुणों में से एक गुण का निश्चय करता है, जबकि प्रमाण क्या करता है? प्रमाण वस्तु के अनेक गुणों का निश्चय करता है। श्री अनुयोग द्वार सूत्र में परमात्मा ने विस्तृत में प्रमाण का वर्णन किया है और प्रमाण को चार भेद में डिवाइड किया है। प्रमाण को चार प्रकार में डिवाइड किया है। पहला है प्रत्यक्ष प्रमाण, दूसरा है अनुमान प्रमाण, तीसरा है आगम प्रमाण और चौथा है उपमान प्रमाण। पहला है प्रत्यक्ष प्रमाण। प्रत्यक्ष प्रमाण यानी क्या? प्रत्यक्ष प्रमाण यानी डायरेक्ट नॉलेज, जो बिना किसी मीडियम के, वाया वाया किसी कनेक्शन के बिना जिसका ज्ञान होता है वह है प्रत्यक्ष प्रमाण। प्रत्यक्ष प्रमाण को फर्दर आगम में आगे डिवाइड किया है दो विभाग में, इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण और नो इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण। पहला था प्रत्यक्ष प्रमाण और प्रत्यक्ष प्रमाण फर्दर डिवाइड दो पार्ट में हुआ है, इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण और नो इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण। इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण यानी क्या? जहां पर पांच इंद्रियों और मन द्वारा जो भी ज्ञान उत्पन्न होता है उसे कहा जाता है इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण। इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण में दो विभाग है, जिसमें आता है मति ज्ञान और श्रुत ज्ञान, और दूसरा विभाग था नो इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण। नो इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण यानी क्या? जिसमें डायरेक्टली आत्मा और मन से जो ज्ञान होता है उससे कहा जाता है नो इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण।
जिस तरह इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण में मति ज्ञान और श्रुत ज्ञान था, उस तरह नो इंद्रिय प्रत्यक्ष प्रमाण में अवधि ज्ञान, मनोपर्य ज्ञान और केवल ज्ञान, यह तीन विभाग आते हैं। अब हम आगे बढ़ते हुए जाते हैं दूसरे प्रमाण की ओर। पहला था प्रत्यक्ष प्रमाण और अब आ रहा है दूसरा अनुमान प्रमाण। अनुमान प्रमाण यानी कई बार आपने देखा होगा कि कोई फॉरेस्ट एरिया या हिली एरियाज में जब आप जाते होंगे तब आपको अचानक से धुआं दिखाई देखा। आपने देखा होगा कि धुआं निकल रहा है, फिर जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे उसकी ओर जाएंगे, तब आपको क्या दिखाई देगा? तब आपको आग दिखाई देगी। होता होगा ऐसा कई बार, जहाँ जहाँ पर आपको धुआं दिखाई दे रहा होगा वहाँ वहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रही होगी? अग्नि यानी आग दिखाई दे रही होगी। उसे क्या कहा जाता है? अनुमान प्रमाण। कई बार आप बाहर जाते होंगे तो आपको हनीकॉम्ब दिखाई देते होंगे, तो हनीकॉम्ब को देखकर आप क्या अनुमान लगा सकते हो? हनीकॉम्ब जब आप देखते हो तो आपको क्या अनुमान आता है कि कहीं पर आसपास में क्या होगी? हनी बीज होगी, राइट? उसी तरह कई बार गीली मट्टी में आप देखते होंगे कि किसी प्राणियों के फुटप्रिंट्स दिखाई देते होंगे, तो उस फुटप्रिंट से आपको क्या अनुमान लगता है कि हाँ शायद यहाँ से बिल्ली गई होगी, शायद यहाँ से सर्प गया होगा, शायद यहाँ से लायन गया होगा, वगैरह वगैरह, और कई भी प्राणियों गए होंगे। तो वह आपने अनुमान कैसे लगाया? उन प्राणियों के फुटप्रिंट से। और कई बार आप लोग बोलते भी होंगे कि मुझे ऐसा लगता है, मने એવું લાગે છે કે આમ હશે, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा होगा। तो ये जो लग रहा है वह क्या है? यह अनुमान प्रमाण है। आपने सुना प्रत्यक्ष प्रमाण, दूसरा क्या था? अनुमान प्रमाण। अब तीसरा आगम प्रमाण। आगम प्रमाण यानी, आगम प्रमाण यानी क्या? तो प्रभु के वचनों के द्वारा जो ज्ञान आपको प्राप्त हो रहा है उससे आगम प्रमाण कहा जाता है। आप जो इतने दिनों से प्रभु की वाणी का जो श्रवण कर रहे हैं, जिस आगम से, जैसे Gurudev के श्रीमुख से श्री सूर्यगणान सूत्र की जो वाचना आप सुन रहे हैं, वह क्या है? वह है आगम प्रमाण।
पहला था प्रत्यक्ष प्रमाण, दूसरा था अनुमान प्रमाण, तीसरा था आगम प्रमाण, और अब आखिरी प्रमाण कौन सा है? लास्ट प्रमाण है उपमान प्रमाण। उपमान प्रमाण यानी उपमान प्रमाण। कई बार हम प्रतिक्रमण में बोलते हैं कि सिद्धशिला कैसी है, सिद्धशिला कैसी है? सिद्धशिला क्षीर सागर से भी अधिक उजड़ी है। तो यह हमने क्या कर दिया? सिद्धशिला का कंपैरिजन किसके साथ किया? क्षीर सागर के साथ कर दिया। उसी तरह श्री सोईगणांग सूत्र में पुच्छिन सुणम आता है। हम लोग कई बार पुच्छिन सुणम बोलते हैं, उसमें क्या आता है? प्रभु महावीर की उपमा किससे की गई? हमने बार बार उसमें सुनाई देता है कि प्रभु की उपमा स्वयंभूर समुद्र से की गई। वह क्या है? स्वयंभूर मन समुद्र जो सबसे बड़ा है, निर्मल है, पावन है। उसी तरह प्रभु भी कैसे हैं? प्रभु भी सर्व से श्रेष्ठ है, पावन है, निर्मल है, सभी कषायों से रहित है। उसी तरह प्रभु की उपमा मेरु पर्वत से भी की गई है। मेरु पर्वत कैसा है? तो मेरु पर्वत भी सभी सारे पर्वतों में सबसे श्रेष्ठ है। उसी तरह प्रभु भी कैसे हैं? सारे जीवों में सबसे श्रेष्ठ प्रभु वीर है। उसी तरह प्रभु की उपमा सूर्य से की गई है। सूर्य से यानी जिस तरह सूर्य प्रकाश देता है, सारे जग को रोशनी देता है, उसी तरह प्रभु वीर, प्रभु महावीर ने ज्ञान रूप प्रकाश हमको दिया। तो इसे क्या कहा जाता है? उपमान प्रमाण। आज आपने क्या सीखा? पहला था प्रत्यक्ष प्रमाण, दूसरा था अनुमान प्रमाण, तीसरा था आगम प्रमाण और चौथा था उपमान प्रमाण।
परम Gurudev के चरणों में भावपूर्वक वंदन। When somebody knocks at your door, there are two ways to find out who is waiting for you outside. The first is either you peep through the eye hole and you can come to know who's waiting for you outside. And the second option is you completely open the door and get a clear picture of who's waiting for you.
So to know anything, there are two options. Either through one peeping through the eye hole from one point, from one angle, from one perspective, you can come to know who is waiting outside. And the second is a clear, a complete, an overall view by opening the door. We learned was nai, that was from one angle, from one perspective. And we learned was an overall view of knowing anything, which is called as Pramaan. In Anuyog Dwar Sutra, Bhagwan has explained to us that there are four types of Pramaan. The first one is called as Pratyaksh Pramaan. And Pratyaksh Pramaan, there are two categories. One is Indriya Pratyaksh and the second is no Indriya Pratyaksh. What do you mean by Indriya Pratyaksh? Indriya means your senses. So when you come to know about anything, gaining knowledge about anything through the medium of your five senses as well as your mind is called as Indriya Pratyaksh Pramaan. And when you gain knowledge about anything, when you come to know about anything, without the help of your five senses, without the help of your mind, but directly through your soul, when you gain knowledge about anything directly through your soul, then it is called as no Indriya, that is without the help of any senses, no Indriya Pratyaksh Pramaan. So the first was Pratyaksh Pramaan. In that two categories, one with the help of senses and one without the help of senses directly through your soul. The second category of Pramaan is called as Anuman Pramaan. Anuman means by imagination or by assumption or by guesswork. For example, if you see some smoke at a far off distance, just by looking at the smoke, you will assume or you will imagine that something must be burning out there. That means something must have caught fire and the smoke is a result of the fire. Many a times we see animal prints around, and just by looking at the animal footprints, we can come to know that maybe an elephant has passed by or maybe a lion has passed by. So often we see a big beehive, and just by looking at the beehive, we assume, we imagine that because there's a beehive over here, there must be many honeybees around. So to gain knowledge about anything on the basis of assumption, on the basis of imagination, is called as Anuman Pramaan. The third category of Pramaan is called as Agam Pramaan. Gaining knowledge about anything, knowing anything on the basis of Agam scriptures is called as Agam Pramaan.
In this Agam Praman, we have further three categories. When we gain knowledge through the medium of only sutra, that is through the medium of verses or aphorisms, it is called as Sutra Agam. And when we gain knowledge by understanding the underlying meanings of these verses, then it is called as Arth Agam. And when we gain knowledge by both the ways, one is with the help of verses and second with the help of its underlying meaning, then it is called as Tadubhaya Agam. The fourth category of Praman is called as Upman Praman. That is to understand anything by giving a comparative study. For example, all of you must have heard and must be aware of Puchi Sunam Prabhu Veer Stuti. In that, to understand Bhagwan's qualities, for example, to understand how pure and how pious Bhagwan was, Bhagwan has been given comparative study. He has been compared to Swayambhu Raman ocean. Swayambhu Raman ocean's water is supposed to be crystal clear. So how pure and how pious was Bhagwan Mahavir? He was as pure, as pious as crystal clear Swayambhu Raman ocean's water. So these are the four ways by means of which you can gain knowledge about anything. And overall knowledge is called as Praman, and one-sided, one perspective knowledge is called as Nai. So today we have learned four ways in which we can get overall knowledge. First was Pratyaksh Praman. The second was Anuman Praman, that is on the basis of imagination, assumption. The third was on the basis of Agam knowledge. And the fourth was Upman Praman, that is by giving a comparative study. So we were really blessed that Gurudev gave us knowledge about all these four pramans, and as he guided us that we should use more of Pratyaksh Praman in our life and less of Anuman Praman is what is the message for today.